करोडों जो नर्च की यातना में जी रहे हैं मैं बंगाल के सभी सांसदों को तो विशेश रूप से कहना चाहता हूं वो भी इस डिबेट को देखते हैं उनको भी आशा है आपसे कि आप उनकी नागरिक्ता का समर्थन करोगें वो लोग भी चाहते हैं कि आप उनको अधिकार जो मिल रहा है उसमें रोड़ा न डालो और मैं कॉंग्रेस के मित्रों को भी कहता हूं कि आप चर्चा के अंदर ये साबित कर दीजिए कि बिल किसी के साथ बेटबाव करता है तो मैं यहां से बिल लेकर वापिस चला जाओंग मगर ये बिल किसी के साथ बेटबाव नहीं करता किसी को अधिकार देने का बिल है किसी का अधिकार चिनने का बिल है किसी का अधिकार नहीं चिना जाते हैं और ये बिल के अंदर हमने जो व्यवस्ता की है ये व्यवस्ता मैं थोड़ा फिर से एक बार बताना चाहता हूँ ये विधर्यत हमारे तीन पडोसी देश जिन से हमारी जमीनी सिमा छूती है पाकिस्तान, बंगलादेश और अफगानिस्तान से आये हुए हिंदू, सीख, जाइन, पार्सी, बौध और इसाई समुदाई के ऐसे प्रवास्यों के लिए भारतिय नागरिक्ता का रास्ता खोलता है जो धर्म के आधार पर अपने देश में प्रताडित हुए है आपर इजम्री कार्पुनर रिहा करो तो करे जमुरार ठीके अमुरी कार को अगारो है को करें रसे करें रसे का उज connected रसे का उजह reality रसे करें में感ेल की बार रसे ECHO! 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 ECHO मैं संदीक मर्दर्डी एक नया एपिसोड शुरू करने जा रहे हैं चुपी तोड़ो नहीं तो देश चूड़ जाएगा इसके पहले हिस्से में हमारे साथ बात कर रहे हैं आज शुम्शूल इसलाम जी तो इस प्रोग्राम का पहले हिस्से का अमने नाम रखा है एक और संताली और मैं आपको एक मश्वरा देता हूं कि आपके पास जतने पैसे हैं एकठे कीजिए बैंकों में हैं तो निकाल लेजिए इस मंदी के दोर में आप जतने पैसे एकठे कर सकते हो करिए और अपने पास रखिए मार्कित जाईए और खाने पीने का जितना समान हो सके ख्रीद लीजिए यह मैं इसलिए कह रहा हूं कि हमारे देश के उपर एक आफ़त आने वाली हैं सर्दियों के दिनों में अक्सर जहां बहुत बड़े पहार हैं बर्फ पढ़ती हैं व मैं इस आफ़त की बात कर रहा हूं वो आफ़त कोई कुदरती नहीं हमारी सरकारें हमारे ओपर थोप रही हैं हमारे ओपर एक ऐसा बिल लागू करना चाहती है जो गैर सब्दानिक और गैर मानविये है सी एपी सिटीजन अमेंडमेंट बिल और इस बिल के विरोद में पू इसलिए ये जे अब बात सिर्फ असाम तक नहीं रहेगी जे पूरे बारत में फैलेगी इसी के साथ ही वो एनरसी लागू करेंगे साथ ही में सी एपी ये सिटीजन अमेंडमेंट बिल तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि मार्गिट जाएए खाने पीने का समान खरी दीजिए अ इसलिए आप मेरी बात को हासंे में मत लेना और इसको एगनृर मत करना ये मैं आपको अगार मार्ण करना हूं कि बारत के अंदर जैसी सिटीएं पैदा कीर यह रही हैं इसलिए हमने इसे एपीसोट का नाम रखा था एक और संताली मतलब उनीस सॉ संताली में जो हुआ ठाल और को काम करु कैसे काम करता है देश को बराद का रहा है उनकी बहुत सारी कषिए झादे जाते से पहले मैं आपसे छोड़िए अपनी जूआज प्रक्रत उसको अपने साथ में रखते हुए अब एक बारतिय के तौर पे लड़ने की जरूरत है क्योंकि अब हमारी नागर्टता के ओपर हमारी सिटीजन के ओपर एक स्वालिया चिन लगा दिया है सत्ता ने और इस सत्ता से सत्ता के ओपर जो सरकार बेटी है उस से लड़ने के लिए अपने आपको और अपने परवारों को बचाने के लिए हमें कमर जैसे कहने है कि कमर कसे कमरों को एक दम बांद लेना चाहिए और तैरी करने चाहिए और मैं यह बात इसलिए कह रहा हूं कि यह बात सिर्फ हमारी नहीं हमारी नसलों की है अब बात हमारे गर की हमारे गाउं बाताओ इनकी जो भी चाल एगार के लिए अपने बाइचारे को मत तोड़िये जब तक हमारा बाइचारा जन्धा है तब तक हमारा बैचारा जन्धा है ज offense अपने बायार को प्रवारों को और अपने देश को बचाने के लिए एंगा हो इनके कदम कैसे हैं इनके पास हमारे देश की अर्थविवस्ता फूरी डूप चुकी है नौकरिया नहीं है हर फ्रंट पर ये सरकार फेल हो रही है तो अपने फेलियर को अपनी असफलता को शुपाने के लिए ऐसे काम कर रही है जिससे हमें हम लैनों में लग जाएं जैसे न हमारी नाज़त्तरा के ऊपर सवाल किया जा रहा है हमारे ही कल्चर को temps करने की बात की आ धार हर जगा में बगवकरं हो रहा है हर जगा में अर्यस्सपने पहर फिला रही है उनके प्रों को रोखने के लिए और उनकी आखों की द्शा बदलने के लिए हमें सब को एक होक पर लड़ने की जरूरत है और अपने बाईचारे को बचाने की जरूरत है अब हमारे साथ फून कॉल पर बात करेंगे शुम्शूर इसलाह। आपकी जतनी हुमर हो गई है अपने अपनी हुमर में ऐसे हलाद कभी देश के देखे हैं। और उसका नतीज है जिड़े सिपाही वो भारत सरकार की सेना में सी और वो सरकार भी दीवती करके अमरी सर तो आ रहे सी उन्हानों भी जिलाके मा रहा। पिर उसके बाद पान भी वेखे आजने। पिर उसके बाद हमने दो हजार दो वेखे आ। पिर उसके बाद हमने इसाईयों का कतले आम देखा और इसा में। तो यह सब देखते थे लेकिन ऐसा लगता था कि चलो यह कोई बुरा सपना है। यह तो राजे तो इसके खिलाव हैं। पर यह खास तरुपे मोधी की सर्कार जो 2019 के बाद आईया है। तो इनको ऐसा लगा है कि इनको लाइसेंस में लिया है भारत को हिंडू राष्ट्र बनाने का जिसमें मनुस्पृती लागू होगी। और हिंडू राष्ट्र जो है और शर्म ती गल है कि इनको ने शपत की है जड़े परधान मंतरी के हो मिनिस्टर बने होए ना है। जिसमें तो इसमें सबसे खतरनाज बाती हैं। यह जीते हैं भारत के समिध्धान को लागू करने के लिए सबकार बनाएंगे। जीतने के बाद इनको सोच रहे हैं कि इनको आरे सेस का जो तेश तोलने का एजन्ड़ है जो उसको पूरा करेंगे। जो यह कर रहे हैं। और दूसरी एक बहुत शर्णात बाती है कि बहुत सारे देश को खतरा होता है ना विदेश से कोई आएगा जिश्मन आएगा विदेश को तोड़ेंगे देश को हमला करेंगे। प्रॉलम करेंगे। यह तो यह अंदर से करार है। यह तो सर्णार में बैठ कर भी कोई पर देश को कराती हैं। नाध्रिक्ता गाता है, यह उसके अंदर इननने आपु आपुछा कि इससे हदू को हम संतूस कर देएगे। लेकिन आप देखिए कि असाम के हिंडू, आसाम के रहने वाले हिंडू जो कैसे सडकों पर आकर गुरोध परगट कर रहे हैं, कर्फ्यू रगाना पड़ ले हैं, तो ये जो गंगा जमना के बीच के इलाके के प्रह्मन वाद है ना, जी आरे से जिसको जंडा लेकर गुरूम और पेश्वा राज का जो जिन्दू राश्टर की कल्पना है, वो इसको लागू करेंगे तो देश टोटे गाई तो सम्षूल जी ये मैं बात आप से समझना चाहता हूं कि जैसे अब जे इनका मोटा मोटा जो देखा जाए तो इनका टार्गेट है जो मुसलिम के अंदर जो विबाजन है जो उसके अंदर शुडूल कास्ट है क्या वो भी इसके चपेटे में आएंगे मैं मैं आप से थोड़ा भिल रहा है जगता हूं जी ये जो ये जो सारे तानून और ये सब कर रहे हैं जिसमें ये है कि वो निशाना मुसल्मानों को बना रहे हैं जी लेकिन आप ये समझें में आप से समझना जाता हूं इसलिए मैंने पूछ को अगरे हैं क्योंकि इनको इस बेश के 80 परकंट चो हिंदू है उनके रोकी रोजी का सवाल बेहनाई दूर करने का सवाल उनके लिए इसकूल कोलेज को लने का सवाल उनके लिए को स्वास के उनको सेवाई मिलें, उसका सवाल, उनकी जिन्दगी सुरक्षित रहे, उनको सबसे लूटा ना जाए, बच्चियों को रेप ना किया जाए, ना, विफ़ल हो गए, पूरे तोर पर विफ़ल हो गए, यानि आप जो समझे कि कैसे जहां पर मोती का और आमित का जो सबसे प्या यानि कैसे बच्चियों को मारा जा रहा है, रेप किना जा रहा है, और वो BJP के आदमी है, वो RSSS के आदमी हैं, जो काम को करने में लग रहे हैं, अभी जो उन्नाओ, उन्नाओ में एक BJP का MLA, जो उसको तब पुटा गया, जब बच्ची ने अपने उपर आग लगा ली, जब बाप को मार दिया गया, अभी जो बच्ची दूसरी उन्नाओ में है, इसके जो उची जाती के, इसके जो ब्रतकारी के, उनको एक को छोड़ दिया था, उनको छोड़ दिया गया, उसने फिर मिलकर और बच्ची स्वाती से उसको पोट नो भी उसनो पेल में गई थी, यह यहां हमारे जो मजदूर है गुलगावा में, वो गुलगावा में मजदूर, पंदरा-बंदरा साल पुराना मुकत्मा कोई हुआ, उनको जमानत नहीं मिलीए, यह जो भी आ खुन रहे हैं, तो इस सब का क्या जवाब देंगे, इस शब का क्या जवाब देंगे, इस 80% को यह जवाब देंगे के नहीं नहीं है तो तुम्हारे जोरोजगार, बेरोजगारी, बलादकार, यह सब तो छोटी-छोटी समझते हैं, क्या बात कर रहे हैं, असरी खतरा तो मुसल्मान है, और यह मुसल्मान करते-करते, यह बात को भूल जाए, कि सिरी लंका में कितना ह हिंदू तविंजन्स का कतले आगवा है, इतना कतले आगवा है, उनकी इनको चिंता नहीं है, है ना, अचा फिर यह बूलते हैं, कि हम तो अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और बंगलादेश में, जो हमने लखा है कि वहां सिर्फ हिंदू, सीख, ईशाई, और बोद और जै हमारे बहुत सारे साथी मारे जा चुके है, पंगलादेश में, कम्यनिस्तान पनीस्तान जो मु इस पुर्फ हां ऑर टोम कर तो खास वड़ा जा रहे हैं, इनको मारने के वाद पेरों बलट नचाते हैं, मतल American積 anxiety मु kiss on media, जो अजो उदार वादी है, जिनको हम बलोगर कहत पर सवाल यह है कि यह तो तो मुसल्मान है चाइना में चाइना मुसल्मान है तो वह तो फारी मैं रखा हुआ है लेकिन यह चीन को नराज नहीं करना चाहते हैं यह जो इनका बाप है ना उसको नराज नहीं करना चाहते हैं यह सिरी लंका जो बिलकुर राइटिस्ट जो फाकिवाटी बुधिस्ट पावर में आये उनको यह नराज नहीं करना चाहते हैं जी और इसमें घर्थी जी बड़ी मज़ेदार कहने हैं होई है कि ए तसलीमन असरी कि इसने इसके पना लिए है ना बारत में हां उसनों इना बाहर देजिना पड़ेगा इसनों बंगला देजिना पड़ेगा क्योंकि कोई मुसल्मान को तो यह नागिकता दे नहीं सकते हैं दे नहीं सकते हैं क्योंकि यह तो यह मानते हैं कि किसी मुसल्मान किसी मुसल्मान पर अतियाचार जो वहां होगा तो उसमों तो मातियाचार माने नहीं क्योंकि उतों मुसल्मान है आचा दूसरी बाद मैं आपको बताओ मज़ेदार इनको शिखो की बुद्धों की जैनियों की इतनी चिंतावर जो विदेशों में रह रह रहे हैं की इस सुनियों को सपना लुद्ध सम्मान करते हैं और और सुनिये इनको रिशाइयों पर बहुत प्यारवर रहे हैं जी ना इसाइयों पर जो हमले हो रहा है इसाइयों के जो लोग मारे गए आप जानते पिरायन स्टेंस उनके दोनों बच्चे कैसे मारे गए जी वो सारे के सारे खुला छूप गए जो जो आरे सेस्के लोगों ने मारा था और उसके बाद अभी अभी जब यह बिल पास हो रह लॉड्य होने है इंको पार्लेमेंट और असम्बàiस में उनके कूछ शी विल डाशी उन्होंटा ईब यह कुछ आथी झांख अधी को तो हैनना हो आपको क्या लगता है कि ये पचास साल की त्यारी करें हैं? तो जैसे असाम में ब्रोध हो रहा है अब दूसरी जगाँ में बंगाल में भी होगा तो अगर जे ब्रोध पूरा उगर होता है पूरे देश में फैलता है तो क्या इसका असर होगा इन पर? इन्होंने तो तै कर लिया है इन्होंने तै कर लिया है कि ये जो है तभा करेंगे अब देखिये तै के अब आयरवेदी कोलीज हो आय आयवेडी के स्टूदाटन्स हो एम्स के स्टूडंटों सारे के सारे के सारे से बर्बावति के थलाज इसके थलाब अन्दोलन कर रहे हैं जिन में बैखे हैं, बिल्ली उनस्टी के 9000 टीचर, जो जो एधाउक टीचर के उनको इनो डेली वेजर कर दीता है, इस पर कोई असर नहीं हो रहा है, इनका कोई असर नहीं हो रहा है, बात यह है, कि यह पूरा देश को सिविल वार की तरफ ले आ रहे हैं, अच्छा मैं आप जिनके जलाब सब कुछ हो रहा है, जिनके जलाब कर्शू लगाया जा रहा है, यह तो सारे हिंदू है, जिए हो बिरोध इसलिए कर रहे हैं, कि इनोंने सूचा था कि NCR जो बनाया था, उसमें सारे मुसल्मान पकड़े जाएंगी, तो मुसल्मान तो उसमें से पंदरा लाख हिंदू हैं अब यह कर रहे हैं कि 15,000,000 को नागरिकता देंगे तो अगर यह नागरिकता देनी थी तो असाम समझोते का क्या होगा असाम समझाता जोता वो तो कोई मुसल्मानों के खिलाफ दो नहीं थी वो तो यह था जो भी कि नौन असमिया यह आढ़ा है उसको उसको दिशमबर के बाद वो इसको जो राज रे निक अर्गर तो आप उसको भी तोड है यानी आप असाम के लोगों को गिद्रो की तरफ ले रहे हैं और बिल्कुल हिंसा कर रहे हैं और आज का इंडियां एक्स डिल्ली का की टोरियल हम तो आपने जो स्टोरी करेंगे उसमें उसको लगाजीजी ठीक है और उसमें का है कि ये देश के इतिहास में शर्म का दिन है ये ये क्या हो रहायरा है टेश किस रास्ते पर जा रहे हैं कि ये थे जेखिये कि ये निटीश कुमार और ये पासवान जैसे जोड़ सक्रोग करें और मुझे तो लगता है इंसाप इसे बात इज उसलिए ότι प्रोदर जा में रह सकते हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं आप जानते हैं पास्वान में बावरी मजडिक गिरने पर इक्तिफा दिया था अटल जहरी बाच्पाइब की सरकार गिरा ही थी क्योंकि वह बीजेपी की कमिनल पॉलिटिक से सहमत नहीं था आज यह कैसे इनों ने रंग बजल लिया इसका मतलब सा खमाँ सथाल कि इन लोगों पर कोई ऐसा दबाओ है कि डवा है उनके ओपर कोहीं न कोई लैकिन भारत की जंता पर तो कोई नहीं था दबाओ हैं व्हें बुल कोई चलाओ लाटी उनाइकी नेशनस उस दात की आगया नहीं देंदी, कि उस दे तुसी वोटिंग राइट ले लोगे, उसको तुसी जेल में बन करोगे, बनके सची बात ही है कि उनको घर में बिठाके इनों ने खिलाना पड़ेगा, बिल्कुल जी खिलाना ही पड़ेगा उनको, और जब सारे जब सारे देश में करेंगे, जब सारे देश में करेंगे, तो मानलो बहुत मोटा मोटा भी 20 करोण रोग इनोंने बाहर कर दिये, 130 करोण साधिया बादी है ना 120 करोण, बिल्कुल जी, तो 20 करोण बाहर कर दिते हैं, तो उनके खाने का, उनके रहने का, उनका सारा इंतजाम इन्होंने करना पड़ेगा वो सरकारी महमान होंगे बिल्कुल जी तो आप अंतर रास्पी पहमाने पर अपने देश को एक अड़ा बनाओगे युनाइटी नेशन की छेना आएगी यहां पर यह होगा वो होगा सब और हम बोलते हैं हम यह कहते हैं के पाकिसान अफ़ानिसान बंग्लादेश में पत्याचार हो ले तो पताला लगय है सारे दुनिया में सबस्हता रदा अचार करने वाला तो भारती बन गया है बिल्कुल बन गया है जी और एगों छर्म करोगे लेग К 빠 w झाल्फम मोरी में झालक याषी है विसते बेकोर इसकी बॉलताएं कि हमारी आपकि यहन लिंधशिग नहीं है क्योंकि आपकि यहां व्ध है थेक्ऑ अप मुप gef गांधी को counterpart भेल्डर करते हो तो तो इसको मुदर नी कहते हो उसको वद कहते है वद और मुस्दा है तो आप तो कब से दलीतों की कुर्बानी करते रहे हो दलीत अगर बराबर में बैठ जाए उसके नीचे का बूले बम काड़ दो वो अगर उची अवाजों बोले उसकी जबान निकाल लो अगर उसकी संस्कित के शलोक उसके कान में चले जाए हो से कान में सीशा डालतो हैं और वो शुद्र जो है हमेशा ही शुद्र रहेंगे गुलाम रहेंगे और और ओरतों को लेकर यह है कि वो हमेशा गुलाम ही रहना है उन्होंने जी बच्पन में अबने बाप का गुलाम रहना है शाजियों पर पती का गुलाम रहना है तिर बूरी हो यह कामियाब होंगे लेकिन इससे पहले एदेश का पूरा सत्यानास कर देए देखे इन्हों पूरी पाखले मिंट इन्होंने ट्राध हमका के अपने साथ कर लिए बिल्कुल जी इन पिछनाची जश्चीश था वो तो एक सेक्स रैकेट में था तो इनको पता था उसको दवावा कर उसके जब बात कोई कई जब रिटायर हो रहा होता है यह तो वो रिटायर वाले अबले घंट में तो सोचने की बात है ना एक एक बात बताओ, हमारे जब बोडे हो जाते हैं और जब रेटायर होने को हते हैं यह उनकी लगता है के यह मर जाएंचे तो हम यह कदें कि आप आखरी दिनों में और यह बाभरी गया और गैटे हैं आकरी दिनों में देगए जो रही हो किसमी हम से देगी है वो कैता जी ने और भाई क्यों वो करें ने मैं तो हुआ पोलिगर बड़ी के रही है? कि वहाँ बाबा गैश्त और बाबा ने देशा है कि वहाँ मंदित आप गुरुद्वारा परतबंदत कमेटी कह रही है शिरी गुरुद्वारा पंदफ गरी यो राष्ट्रिय समय किने वो कह रही है ऐसा कोई दस्तावेज हमारा है नहीं ठीक है भई आपने शिखों के किसी तो आपने सुनवाई करनी की ना उसकी उसको कहते है आका तुम बताओ तुम कैसे कह रहे हो बिल्कुल ठीक है और बाबजी मस्जिद का तो खुद कह रहे है कि मस्जी को तोड़ना गलत था मस्जीद में रामलला आ गये वो गलत था लेकिन लोगों ने तोड़ा रामलला व रजवान के जो साबक है वो हिंदु विष्व हिंदु परिशाद है जिसको आप कह रहे हैं उन्होंने तोड़ा था 6 तिसंबर को जी तो यह सब जो हो रहा है जो देश का करेंगे यह मुसल्मान मुसल्मान के इनको बावासीर हो गई है ना यह देश की जान ले लेगी किसी नौकरी में नहीं, टौलत में नहीं, एडूकेशन में नहीं किसी मिदिक्रास कॉलोनी में चले जाओ इंडिया कि कि सिए ज़्याँ आपकेमिद्नी μας अपर मीदिक्रास तो छोड़ी जी दीजिए जी इसका जुका हो सकते हैं लेकिन कहा हैं कहा है मुसल्मान जो सरकारी आथब होगा तर नीचे पाइदान पर खड़े होगे नीचे पाइदान पर खड़े हुए इस में कोई श्यक्राइख न इची न होगा हूआ रहे हुआ और हूआ ऩसलिए बना रहे हैं यह निए मुसलमान किसी कंपटिशन में नहीं है तो इसलिए मानना है क्योंकि इतिहास में कभी ये जो मुसलमान है ये सारे शुदर है इनोंने धर्म इसलाम धर्म अपनाके अपने आपको समाजी परावरी दिलाने की चेश्टा की और उसमें कामयाथी हुए हुए हैं जी ये उनको मंजूर नहीं ये उसका बदला लेना चाहते हैं और अपने जो आज के जलीद हैं उनको भी एक चितावनी दे रहे हैं कि अज़ तुम ऐसा करोगे तो हम देखो जो मुसल्मानों का हल कर रहे हैं भी तुम्हारा करेंगे तो शम्शूर जी अगर जो मुसल्मान हैं यहां की क्मिनुटी अगर बाहर होती है तो अगर इसी महीम चलाते हैं कि आप घर वापसी करो जैसे पहले की थी तो क्या कोई एसी नहीं घर वापसी तो अलब की सी ना घर वापसी तो जूट ये बोलते थे कि जैसे यह सारे लोग पहले हिंदू थे जो शुजर थे वो तो कोई बट वो हिंदू क्या हमको तो मंदिर मेने घुजमे देते तो उनके तो उनके तो बगवान अलग थी वो अपनी नेचर की पूजा करते हैं अभी तो हमारे यह जो जंगरों में रहने वाले लोग हैं ट्रैवल्स जी कोई करते हैं जो मर जाते हैं तो यह हिंदू थोड़ी है लेकिन उनको ने बोलते हैं कि हम इनको घर वाक्सी करा रहे हैं यह सारा यह हिंदू थे हैं हैं शब्ध हिंदू किरा चौत्वी पंदवी शृथापती भी क्या है हो बोले कि हिंदू हम लाकों साल से रहते हैं बिलकुल झाल, झाल. झाल, झाल.